नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमिठी ब्लाग और मैं हूं खुर्तिवारी दोस्तों वेक्सिनेटर के बारे में आपको जान पहरी देना चाहूंगा जो भी हमारे वीडियो गए उन पर ज्यादा तर कमेंट यह आ रहा है कि सेलरी कितने है और क्य आब लुक्ता यह वेक्सिनेटर जो है सरकारी हो जाएंगा आगए चल करके तो दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूंगा कि यह सरकारी श्कीम है और हर जो है ग्राम सभा इस तर पर जो है होना है तो कहीं न कहीं पसों की भी संख्या जो है हमेशा जो है बनी रहेगी पसों भी हमेशा जो है समाज में रहेंगे तो कहीं न कहीं हो सकता है कि इनको बाद में सरकारी कर दिया जाए जहां तक मेरा मानना है ऐसा कोई न्यूज है नहीं लेकिन ये संभावना है कि इनको जो है अभी पहले सम्विदा पर रखा जाएगा उसके बाद में कुछ दिनों बाद अगर ये स्कीम चलती रही और इसका बेनिफिट मिला तो ये इनको सरकारी जरूर कर दिया जाएगा और एक अच्छी खासी जो है इनको सेलरी दी जाएगी खैर अभी के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो इनकी सेलरी है ये क्वेस्टन बहुत बार आया और बहुत बार हमसे पूछा गया तो मैं अभी आपको ये चीज़ कंफर्म कर देना जायता हूँ कि अभी जो इनकी सेलरी है जो भी सबत पत्र पर लिखवाई गई है उसमें आप ये समझ लीजिए कि 3 रुपए से लेकर के 4 रुपए 5 रुपए कोई फिक्स नहीं है सरकार के उपर है कि वो क्या तैं करती है किस हिसाब से देती है तो उसके उपर है कि क्या देगी सरकार तो कोई फिक्स नहीं है लेकिन आप ये समझ लीजिए कि 3 रुपए से 5 रुपए के वीच अक्र दिया जाएगा अगर आप एक रिख का धिका आ करते हैं तो आपको 3 रुपए से 5 रुपए के बीच में आपको प्रदान किये जाएंगे जो आपको आपके bank account में दे दिये जाएंगे तो दोस्टों बहुत सब और है वेक्सिनेटर और सहायक से ले करके जिन्होंने फार्म डाले हैं अपलाई किये हैं या फिर इस समय ट्रेनिंग कर रहे हैं सबके दिमाग में जो है कोई ना कोई इससे संबने सवाल जरूर आता है तो मैं एक चीज और मैं बना रहा हूं एक वाटसप का जो है मैं ग्रूप रखा हूं तो उसका लिंक मैं डाल दूँगा तो वहां से आप गुरूप से भी जुड़ सकते हैं अगर आप वैसीनेटर हैं और साहे废 हैं तो हमारा और और गूनबूप चल रहे हैं हैं और वहां से आपको जानकारियां ज प्रदान की जाएंगे आपको तो आप देखते तो दोस्तों अगर कोई भी जानकारी और कोई भी डाउट आपके दिमाग में है इस जॉप से ले करके इस वेक्सिनेटर सहायक पर कोई भी आपको समस्याती है कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे गुरूप पर जा सकते हैं या फिर आप यूटूप पर हमको देख रहे हैं तो आप नीचे जो है कमेंट कर सकते हैं मैं अंकुर्तिवारी फिर मिलूँगा आपको एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए दीजिए हमको इजाजत जय जवान जय किसान वंदे मात्रम